हेलो दोस्तों, ये हमारी S S C C G L दो हज़ार बाईस सीरीज़ की सेकंड वीडियो है जिसमें हम हाइट एंड distance के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि एक झील के 200 मीटर ऊपर के बिंदु से बादल का उन्नयन कोण 30 डिग्री है और झील में उसके परावर्तन का अवनति कोण 60 डिग्री हो तो झील के ऊपर बादल की ऊंचाई कितनी है? देखिए, इस टाइप के क्वेश्चंस में ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जब भी आप झील बनाएँगे ना, जैसे मान लीजिए सपोज ये झील है, ठीक है, तो जितना एंगल ऊपर बनेगा, मतलब जितनी हाइट उसकी ऊपर होगी उतनी ही पानी के अंदर भी होगी। जैसे उसने बोला था हमसे कि यदि झील के 200 मीटर ऊपर, अब 200 मीटर सपोज ये 200 मीटर हो गया हमारा, ठीक है, 200 मीटर ये हमारा झील के ऊपर का हिस्सा है। फिर वो कह रहा है कि 200 मीटर ऊपर के बिंदु से बादल का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। अब बादल सपोज यहाँ कहीं होगा, ठीक है, तो यहाँ से 200 मीटर ऊपर से बादल का उन्नयन कोण कितना है? उन्नयन कोण होता है जो नीचे से ऊपर की तरफ बनता है, ठीक है, कितना है? 30 डिग्री है, ठीक है। तो हम इसकी हाइट मान लेते हैं कि सपोज एच हाइट पर होगा इस पॉइंट से, है ना। फिर वो कह रहा है कि और उसके परावर्तन की अवनति का कोण 60 डिग्री हो, ठीक है, परावर्तन की अवनति। अब देखो जितनी हाइट ये होगी उतना ही ये इधर होगा झील के अंदर, यानी कि ये तो हमारा 200 होगा ये वाला हिस्सा, लेकिन जो बादल की हाइट होगी पानी के अंदर वो भी उतनी ही होगी। कितनी होगी? एच प्लस टू हंड्रेड, सही है। और हमारा बादल कहाँ से बन रहा है? इस वाले एंगल से कितना बन रहा है? 60 डिग्री, 60 है ना, हाँ 60 डिग्री, ठीक है। यानी कि ये पानी से ऊपर जितनी हाइट होगी नीचे भी उतनी ही हाइट होगी। सिंपल सी बात इतनी समझनी है। तो झील के ऊपर बादल की ऊंचाई कितनी है, तो पहले हम इसमें लगा देते हैं टेन थर्टी, इसे मान लेते हैं हम एक्स हो गया, ठीक है। ट्रायंगल का नाम देना चाहो तो ट्रायंगल ले लो, ए बी सी, ये डी हो गया, यहाँ पे इसे ओ एफ दे लो, है ना। तो जितना बी सी होगा उतना ही ओ एफ भी होगा सेम। चलो तो पहले हम बनाते हैं साइन थर्टी लगा, sorry tan thirty, tan thirty in triangle, ऐसे लिख लेते हैं। ट्राइंगल कितना है हमारा ए बी सी, तो टेन थर्टी कितना हो जाएगा, लंब बटे आधार H upon X. Tan thirty की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one upon root three is equal to H upon X. तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ से हमारी, एच रूट थ्री, ठीक है। अब हम ट्राइंगल लेंगे कौन सा, ट्राइंगल बी सी डी। तो यहाँ पर भी टेन सिक्सटी लगाएँगे, तो यहाँ पर भी परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी कि लंब बटे आधार। तो ये टोटल कितना हो जाएगा, तो बी डी कितना होगा, बी से लेकर डी तक, अगर परपेंडिकुलर की बात करें तो बी डी होगा और बेस जो होगा वो बी सी होगा। तो टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री। बी डी कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड plus H plus two hundred और ये हमारा एक्स। एक्स की वैल्यू अभी हमने फाइंड की है एच रूट थ्री, तो ये पहले लिख लेते हैं इसे रूट थ्री और ये फोर हंड्रेड प्लस एच और अपॉन में कितना है एक्स, तो root three into x four hundred plus h root three into x की वैल्यू कितनी है हमारी h root three, four hundred plus h, तो ये थ्री एच हो जाएगा, इधर आ जाएगा माइनस एच फोर हंड्रेड, ये two h is equal to four hundred, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई टू हंड्रेड। तो हमसे ये क्या पूछ रहा था, तो झील के ऊपर, झील के ऊपर बादल की ऊंचाई, तो झील देखो झील हमारी ये है, ये जो है ना झील, ये टेढ़ी मेढ़ी जो है झील है, तो झील के ऊपर ये दो सौ और दो सौ ये, तो कितना हो गया टोटल चार सौ। तो यानी कि इसका सवाल का आंसर क्या हो गया फोर हंड्रेड। नेक्स्ट वन, किसी मीनार की ऊंचाई फिफ्टी रूट थ्री मीटर है, तो पहले एक मीनार ड्रॉ कर लेते हैं, ये रही मीनार। मीनार के आधार से पचास मीटर की दूरी पर उन्नयन कोण क्या होगा? बहुत सिंपल क्वेश्चन। देखो पचास मीटर की दूरी पर उन्नयन कोण मतलब ये वाला कोण, और ये मीनार की ऊंचाई कितनी है फिफ्टी रूट थ्री, तो हम जानते हैं tan theta is equal to, जहाँ पर भी परपेंडिकुलर और बेस की बात चले हमेशा यही लगाना है हमें टेन थीटा। तो पी कितना है फिफ्टी रूट थ्री और ये फिफ्टी, ये कट जाएगा इससे, तो थीटा is equal to कितना जाएगा ये रूट सिक्सटी डिग्री, क्योंकि रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है सिक्सटी है टेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पतंग का मांझा ये क्षैतिज सतह के साथ साठ डिग्री का कोण बनाता है, यदि मांझे की लंबाई अस्सी मीटर हो तो पतंग की ऊर्ध्वाधर ऊंचाई कितनी होगी? अब देखो पतंग यहाँ उड़ रही होगी, ठीक है, अब मांझा हमेशा ऐसा होगा अगर पतंग उड़ाई होगी आपने कभी, ठीक है, और इसकी हाइट पूछ रहा है वो, ये पतंग कितनी ऊंचाई पर उड़ रही है, और ये दे रखा है तुम्हें एटी मीटर, और ये दे रखा है क्षैतिज सतह के साथ सिक्सटी डिग्री का, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखो यहाँ पर हमें पता है पी और हाइपोटेनस, तो किसमें आता है साइन में, तो sine sixty degree is equal to perpendicular upon hypotenuse, यानी कि एट्टी, साइन सिक्सटी वाली कितनी होती है root three upon two into eighty into h, तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी रूट थ्री, दे रखा है क्या, तो D correct answer. Next one, one point six metre लंबा एक प्रेक्षक किसी टावर से पैंतालीस मीटर दूर है, ठीक है, उसकी आंख से टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण तीस डिग्री है, टावर की ऊंचाई कितने मीटर होगी? देखो ये है हमारा प्रेक्षक, मतलब कोई व्यक्ति होगा ए बी, इसकी हाइट कितनी है वन पॉइंट सिक्स, और ये कितनी दूरी पर खड़ा है पैंतालीस मीटर की दूरी पर, किससे टावर से, ठीक है। अब इसकी उसकी आंख से यानी कि यहाँ से इसकी और शीर्ष का, टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण, ठीक है, ए बी आदमी हो गया, और ये पी की हमारी मीनार हो, टावर हो गया, जो भी व्हाटएवर, और ये हमारा सी लिख दो, ठीक है। तो अगर इस पूरे की हाइट कितनी हो एक्स हो, टावर की हाइट पूरी एक्स हो तो ये कितना हो जाएगा, x minus one point six, ठीक है, मतलब इतनी माइनस कर देंगे क्योंकि ये भी तो वन पॉइंट सिक्स होगी। और हमारा ये एंगल कितना है, थर्टी डिग्री। हमसे पूछ रहा है वो टावर की ऊंचाई कितनी होगी, ठीक है, टेन थर्टी लगा दो, ये फोर्टी फाइव तो ये भी फोर्टी फाइव, तो एक्स मैंने बताया था पहले ही परपेंडिकुलर बेस की बात चले तो हमेशा क्या लगाना है, टेन, टेन थर्टी की value one upon root three, x minus one point six upon forty five, तो forty five upon root three into root three constant से मल्टीप्लाई कर लो अभी, x minus one point six, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री फिफ्टीन जा फोर्टी फाइव, तो fifteen root three plus one point six is equal to x. Root three की वैल्यू कितनी होती है, one point seven three two, fifteen से मल्टीप्लाई कर लो कितना हो जाएगा ये, पंद्रह या पैंतालीस अड़तालीस चार पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच और चार एक सौ नौ, दस पंद्रह कम पंद्रह और दस कितना पच्चीस, twenty five point nine eight, twenty five point nine eight plus one point six कितना हो जाएगा, आठ नौ छः पंद्रह सात, twenty seven point five eight, ठीक है, यही बतानी थी मैं, टोटल हाइट, सही है, ट्वेंटी सेवन पॉइंट, ठीक है, एक सेकेंड, ठीक है, नेक्स्ट, किसी मीनार के आधार से 40 मीटर की दूरी पर एक बिंदु से मीनार के शीर्ष भाग का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, मीनार की ऊंचाई बताइए। किसी मीनार के आधार से 40 मीटर की दूरी पर एक बिंदु, ये हमारी मीनार हो गई, ये भी, इससे 40 मीटर की दूरी, क्या कह रहा है, उन्नयन कोण 60, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कितना है 60 डिग्री, और मीनार के आधार 40 मीटर की दूरी पर क्या पूछ रहा है वो, मीनार की ऊंचाई बताइए, तो टेन सिक्सटी लगा देंगे सिंपल, कितना हो जाएगा H upon forty, tan sixty वाली रूट थ्री होती है तो फोर्टी रूट थ्री हो जाएगा आंसर, बहुत सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सीधा पेड़ तूफान की वजह से टूट जाता है। सपोज हमारा पेड़ जो है ये ए बी तूफान की वजह से टूट गया, यहाँ पर एक पॉइंट आ गया सी, टूटा हुआ भाग इस प्रकार झुक जाता है कि पेड़ के शीर्ष भाग भूमि पर 30 डिग्री का कोण बनाते हुए भूमि को स्पर्श करने लगता है। ये जो भाग टूट गया ये बना रहा है 30 डिग्री। अब देखो जितनी हाइट इसकी होगी ना उतनी ही हाइट ये है, क्योंकि यही टूट के नीचे गिरा है। ये हमने मान लिया बी वाई। पेड़ के तल से उसके बिंदु की दूरी जहां शीर्ष भाग को स्पर्श करता है 10 मीटर है। पेड़ के तल से उस बिंदु तक की दूरी जहां शीर्ष भाग भूमि को स्पर्श करता है 10 मीटर है, 10 मीटर। तो हमसे पूछ रहा है कि पेड़ की कुल ऊंचाई बताओ, ठीक है।
तो हमें कुल ऊंचाई बताने के लिए पहले हम लगाएंगे इसमें टेन थर्टी लगा लेते हैं, इसे दे देते हैं नाम, तो ठीक है, triangle sorry triangle B C D, tan thirty कितना हो जाएगा Y upon ten, tan thirty की value one upon root three, और ये टेन मल्टीप्लाई में आ जाएगा और ये वाई, तो हमारा टेन अपॉन रूट थ्री आ गया हमारा वाई की वैल्यू। फिर हम लगाएंगे इसमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है हमें, हम्म, तो साइन सिक्स थर्टी थोड़ी सॉरी साइन थर्टी कितना हो जाएगा, लंबवत कर्ण यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो वाई अपॉन एक्स, वाई की वैल्यू हम, हम जानते हैं, साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, साइन थर्टी होता है वन अपॉन टू, तो वाई की वैल्यू कितनी है ten upon root three into x, हमें निकालने किसकी, एक्स की वैल्यू, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी अपॉन रूट थ्री, और हमें टोटल वैल्यू फाइंड करनी है हमें एक्स प्लस वाई, क्योंकि हमें ए भी फाइंड करना है, एक्स प्लस वाई, तो एक्स की वैल्यू कितनी है ten upon root three plus twenty upon root three, तो कितना हो गया थर्टी अपॉन रूट थ्री, तो से multiply root three root three three ten जा, तो टेन रूट थ्री, ए इस सवाल का correct answer. Next next question है कि एक 75 मीटर ऊंचे खंबे के एक और खड़े दो व्यक्ति खंबे का शीर्ष का उन्नयन कोण 30 डिग्री और 60 डिग्री देखते हैं, दोनों व्यक्तियों के बीच की दूरी कितनी है। एक 75 मीटर ऊंचा खंबा के एक और खड़े, एक ही और खड़े हैं, ठीक है, ये नहीं अलग अलग खड़े हैं, तो ये हमारा खंबा हो गया ए बी, ये 75 मीटर ऊंचा खंबा है, खड़े दो व्यक्ति उन्नयन कोण 30 डिग्री और 60 डिग्री है, यानी कि <clears throat> ये 30 डिग्री और उसके बाद यहाँ पर जितना पास आएंगे ना उतना एंगल बड़ा होता है, हमेशा याद रखना, कई बार कंफ्यूज होता है कि पहले 30 बनाए या 60 बनाए, तो जो इसके पर, मतलब परपेंडिकुलर के जो पास होगा वो एंगल सबसे बड़ा होगा। दोनों व्यक्तियों के बीच की दूरी यानी कि हमें ये फाइंड करना है, ठीक है, तो हम और कुछ तो दिया नहीं है, चलो सॉल्व करते हैं, ए बी सी डी, तो पहले ट्राइंगल ले लेते हैं ए बी डी, ट्राइंगल यानी कि ten thirty seventy five upon में एक्स, इसे वाई मान लेते हैं, x plus y, tan thirty की value one upon root three होती है, seventy five x plus y, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी seventy five root three, equation first. Tan sixty की भी लगा देते हैं, ट्राइंगल ले लेते हैं कि उस, छोटा वाला A B C, tan sixty कितना हो जाएगा भाई हमारा, ये हो जाएगा seventy five upon y, tan sixty की वैल्यू होती है रूट थ्री और ये सेवेंटी फाइव अपॉन वाई, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी seventy five upon root three, constant से मल्टीप्लाई करेंगे तो root three root three three twenty five ज़ा seventy five, twenty five root three. हमें फाइंड करना था एक्स, तो एक्स की वैल्यू निकालने के लिए हम from equation first x is equal to seventy five root three minus y, तो seventy five root three minus twenty five root three means fifty root three, तो इस सवाल का आंसर कितना हो गया डी। ठीक है, नेक्स्ट वन, एक ध्वज स्तंभ पर ध्वज स्तंभ पर रखे ध्वज के शीर्ष और आधार का 30 मीटर दूरी से उन्नयन कोण 45 डिग्री और 30 डिग्री है, ध्वज की ऊंचाई कितनी होगी। एक ध्वज स्तंभ पर रखे ध्वज के शीर्ष और आधार, यानी कि ये ध्वज स्तंभ है हमारा पी क्यू, और ये हमारा ध्वज हो गया पी। तो वो कह रहा है कि ध्वज के शीर्ष, ध्वज का शीर्ष ये होगा और आधार ये होगा कि 30 मीटर की दूरी से उन्नयन कोण 45 डिग्री और 30 डिग्री है। ठीक है, ये 30 है और ये कितना जाएगा 45 डिग्री। ठीक है, 45 डिग्री और 30 डिग्री है। ध्वज की ऊंचाई कितनी होगी, यानी कि ये पूछ रहा है वो, ये हमें पता नहीं है। देखो टेन फोर्टी फाइव जब भी दिखे तो जितना ये होगा, सॉरी इसे नाम दे लेते हैं हम डी, तो जितना ये होगा, सपोज हमने ये, इसे ए मान लिया तो ये जितना डी क्यू होगा उतना ही ये पूरा होगा। कैसे, देखो ऐसे, जैसे कि ट्राइंगल लिया हमने कौन सा, ए डी क्यू, तो टेन फोर्टी फाइव लगाएंगे इसमें, तो फोर्टी फाइव कितना हो जाएगा हमारा ए क्यू और अपॉन में डी क्यू, दोनों सेम ही हो जाएंगे क्योंकि टेन फोर्टी की वैल्यू होती है वन, तो ए क्यू और डी क्यू दोनों बराबर हो जाएंगे, A Q is equal to D Q, इसलिए मैंने इसे ए रख दिया, इसे ए रख दिया। अब हम लगाएंगे triangle P Q D, triangle P Q D, तो ट्राइंगल पी क्यू डी में कितना हो जाएगा tan thirty is equal to X upon में ए, टेन थर्टी की value one upon root three, X upon A, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी रूट थ्री एक्स। ठीक है, हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, हमें वैल्यू फाइंड करनी है, और ये दे रखी थी हमें तीस मीटर की दूरी से, ये ए दे रखा था हमें थर्टीन। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमने ए क्यू निकाला है ये कितना हो जाएगा थर्टी, तो यहाँ पर हमारा जो ए है कितना हो जाएगा थर्टी, तो यहाँ पर हमारा एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी thirty upon root three, root three से root three into root three, three ten जा, तो एक्स की वैल्यू हमें फाइंड हो गई टेन रूट थ्री, ये कितना हो गया टेन रूट थ्री। और <clears throat> हमें हमें क्या निकालना था, पूरा झंडे की कितनी की, ध्वज की ऊंचाई कितनी होगी, तो टोटल में से माइनस कर दो सर, टोटल है ना, हमें एच फाइंड करना है, तो A Q minus P Q, तो ए क्यू हमारा कितना है तब total thirty minus ten root three है कहीं पर, अच्छा वैल्यू दे रखी है ten one point seven three two, तो thirty minus seventeen point three two minus कर लो, ten minus two eight, nine minus three seven, nine minus seven two और two minus one one, twelve point seven eight, twelve point nine seven, one point seven three two, यही होगा, एक पॉइंट में क्या ही होगा। ठीक है, वन पॉइंट सेवन थ्री रखी ना एक्चुअली वैल्यू इसको, इसीलिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> भूमि पर किसी बिंदु ए से किसी मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। मीनार के आधार की ओर 20 मीटर जाते समय किसी बिंदु से बी पर उन्नयन कोण बढ़कर 60 डिग्री हो जाता है। मीनार की ऊंचाई बताइए। भूमि पर किसी बिंदु ए से मीनार के शीर्ष का उन्नयन, ये मीनार है हमारी, भूमि पर किसी बिंदु ए से, मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। मीनार के आधार की ओर 20 मीटर, यानी कि मीनार के आधार की ओर अगर हम 20 मीटर चलते हैं तो जो एंगल है बी पर उन्नयन कोण 60 डिग्री हो जाता है। ठीक है, ये 60 डिग्री हो गया। मीनार की ऊंचाई बतानी है, सिंपल क्वेश्चन। सपोज इसे ए मान लेते हैं हम, ये हमारा सी हो गया, ये डी हो गया। सबसे पहले हम लगाएंगे टेन सिक्सटी डिग्री और ट्राइंगल लेंगे हम बी सी डी, तो कितना हो जाएगा H upon A, tan sixty की वैल्यू हम जानते हैं रूट थ्री होती है, एच अपॉन ए, तो एच की वैल्यू होगी root three A, equation first. फिर लेंगे ट्राइंगल बड़ा वाला ए डी सी, तो टेन थर्टी लगाएंगे सिंपल। टेन थर्टी कितना हो जाएगा भैया, H upon twenty plus A, तो टेन थर्टी की वैल्यू होगी one upon root three, H की वैल्यू हम जानते हैं root three A twenty plus A, क्योंकि हमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है ना, क्योंकि पूछ रहा है मीन नहीं सॉरी हमें एच निकालना था, तो हम चलो बाद में रख देंगे, एक पहले ये निकाल लेते हैं। तो ये इधर जाएगा और ये इधर, तो twenty plus A three A, twenty is equal to two A, two से इसे डिवाइड कर देंगे तो ए की वैल्यू हो गई टेन, तो हमारी एच की वैल्यू कितनी आ गई टेन रूट थ्री। कहाँ है टेन रूट थ्री। नेक्स्ट, एक मकान से 60 मीटर दूरी पर खड़ा एक प्रेक्षक देखता है कि मकान पर लगे हुए एक झंडे के सिर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, तो झंडे के पात का उन्नयन कोण 45 डिग्री है। बिल्कुल सेम क्वेश्चन अभी हमने किया था इससे थोड़ी देर पहले ही। ये, ये हमारा वो हो गया, ये प्रेक्षक हो गया। एक मकान से 60 मीटर दूरी पर खड़ा एक प्रेक्षक देखता है, ये मकान है हमारा, ठीक है, देखता है कि झंडे का सिरे का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, झंडे के पात का उन्नयन कोण कितना है, यानी कि बॉटम का, ठीक है, ये ऐसा समझिए। तो ये हमारा कितना हो गया उन्नयन कोण 45 डिग्री, और अच्छा पात का है 45 और ये पूरा कितना है 60 डिग्री। और हमसे पूछ रहा है झंडे की ऊंचाई कितनी होगी, झंडा कितना है हमारा, यानी कि ये, और ये कितना हो जाएगा हमारा वाई, ठीक है। तो और ये कितनी दूरी पर है, 60 मीटर। ये अभी मैंने बताया था इससे पहले वाले क्वेश्चन में, जब भी टेन फोर्टी फाइव बनाएगा तो जितना ये होगा उतना ये होगा, तो यानी कि ये भी 60 डिग्री। बस अब बड़े वाले उसमें रख देंगे ट्रायंगल में टेन सिक्सटी डिग्री। बिल्कुल सेम क्वेश्चन अभी हमने पहले भी किया था, इसलिए मैं सिर्फ शॉर्ट में ही कर रहा हूँ। एक्स प्लस सिक्सटी और अपॉन में सिक्सटी, टेन सिक्सटी वाली रूट थ्री होती है, इंटू सिक्सटी हो जाएगा, ये एक्स प्लस सिक्सटी हो जाएगा, तो ये sixty root three minus sixty is equal to x, तो सिक्सटी कॉमन हो जाएगा, root three minus one else ये कॉमन, तो sixty root three minus one है हमारा ये बस। नेक्स्ट, भूमितल से एक भवन के शीर्ष तथा उसकी चिमनी के शीर्ष के उन्नयन कोण क्रमशः x degree forty five degree है तथा उस भवन की ऊंचाई एच मीटर है, तदनुसार चिमनी की ऊंचाई मीटर में कितनी होगी। बिल्कुल सेम, ये भी पता है क्वेश्चन बिल्कुल वही है। भूमितल से एक भवन के शीर्ष तथा उसकी चिमनी के शीर्ष, यानी कि ये मान लीजिए भवन का शीर्ष है पी और ये उसकी चिमनी का आर, तो वो कह रहा है कि भवन से, भूमि तल से एक भवन के शीर्ष, भवन का शीर्ष से कितना डिग्री एंगल है, एक्स डिग्री, और कह रहा है कि 45 डिग्री तथा उस भवन की ऊंचाई एक्स मीटर है। ये कितना है, 45, और भवन की ऊंचाई कितनी है, एक्स। तो हमसे पूछ रहा है चिमनी की ऊंचाई, यानी कि इसे मान लेते हैं हम एक्स। और हमें कुछ गिवन है, कुछ भी गिवन नहीं है भाई। पी क्यू आर है हमारा हो गया, एस मान लेते हैं इसे। सबसे पहले हम बड़ा ट्रायंगल लेते हैं आर क्यू एस। तो हमने पहले ही बता दिया कि जितना ये होगा, मान लीजिए सपोज ये एस और एच में ही रहने देते हैं, चलो लिख लेते हैं फिर भी। Tan forty five degree is equal to कितना हो जाएगा, एक्स प्लस एच और अपॉन में एस क्यू। तो ये एस क्यू की वैल्यू आ गई एक्स प्लस एच। नेक्स्ट फिर लेते हैं ट्रायंगल कौन सा, हम छोटा वाला, in triangle P Q S tan x is equal to h upon S Q. Tan x ऐसे रहेगा हमारा <clears throat> क्योंकि इसकी वैल्यू हमें गिवन नहीं है, एच भी ऐसे रहेगा, एक्स प्लस एच हो जाएगा, ये ये इधर जाएगा हमारा, तो tan x plus tan x into h is equal to h. हमें फाइंड क्या करनी है, चिमनी की ऊंचाई। तो हम चिमनी हमारी कितनी है, एक्स, तो हम एक्स फाइंड करना है हमें, तो ये इसे पास ले जाओ, एक्स कहाँ गया हमारा, ये एक्स यहाँ रहा, एक्स टेन एक्स ऐसे रहेगा और ये एच कॉमन आ जाएगा, तो tan x minus sorry x tan x ऐसे रहेगा और एच कॉमन आ जाएगा तो वन माइनस टेन एक्स, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, h one minus tan x और अपॉन में टेन एक्स। आंसर लेकिन सारे कॉट में है, कॉट में है। अगर मैं इसे डिवाइड कर दूं तो h cot x tan x कितना हो जाएगा ये, तो अगर मैं इसे डिवाइड कर दूं टेन एक्स को, h into one upon tan x minus tan x upon tan x one हो जाएगा, तो h cot x minus one है कहीं पर, h cot x minus one, अच्छा हाँ ये एच अपॉन अंदर भी तो जाएगा, h cot x minus h, ठीक। नेक्स्ट, बराबर ऊंचाई के दो खंभे एक सौ मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने खड़े हैं, यानी कि सड़क हमारी सौ मीटर चौड़ी है और बराबर ऊंचाई के खंभे, ये पी क्यू और ये हमारा ए बी, ठीक है, आमने सामने खड़े सड़क पर उनके बीच, उनके बीच देखो एक बिंदु से उनके शिखर के उन्नयन कोण तीस डिग्री है।
और एक की कितना है, साठ डिग्री है। हर खंबे की मीटर में ऊंचाई है, ठीक है, ये एक्स, ये वाई, ये मान लीजिए कितना, ये ऐसे ऐसे रहने दो, ऐसे ही रहने दो इसे। ये ए कितना था, पी क्यू ए बी, ये सी लिख लेते हैं। Triangle P Q C tan thirty is equal to कितना हो जाएगा, इसे ए लिख लेते हैं, इसे बी लिख लेते हैं, ये ठीक रहेगा। P Q upon A, A की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पी क्यू अपॉन में कितना, टेन थर्टी की वैल्यू थी वन अपॉन रूट थ्री, तो root three one upon root three यानी कि पी क्यू रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो सेम एज टेन सिक्सटी लगाएंगे। इस पर ट्राइंगल हमारा कौन सा है, A B C, tan sixty कितना हो जाएगा, A B upon B root three, A B और ये बी, तो बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, A B upon root three. देखो उसने हमसे पहले ही क्वेश्चन में कह दिया था पी क्यू और ए बी दोनों इक्वल हैं, ठीक है। जो हाइट ऑफ, यानी कि इसकी मान लेते हैं हम हाइट, जो हाइट है दोनों टावर्स की यानी कि पी क्यू की और ए बी की, दोनों की इक्वल है, तो इसे एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पर जहाँ पी क्यू लिखा है वहाँ एक्स, जहाँ ए बी लिखा है वहाँ एक्स। तो B is equal to x upon root three और A is equal to root three x. हम जानते हैं ए प्लस बी कितना है, हंड्रेड है, ये जो पूरी वो है वो कितनी हंड्रेड है। तो hundred is equal to x upon root three और ये root three x, root three हमारा एलसीएम हो जाएगा, x plus three x is equal to hundred, ये कितना हो जाएगा हमारा four x, hundred into three is equal to four x, four से ट्वेंटी फाइव जा, तो हाइट कितनी आ जाएगी ट्वेंटी फाइव रूट थ्री। यही इस सवाल का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, यदि किसी स्तंभ की पृथ्वी पर छाया की लंबाई स्तंभ की ऊंचाई के बराबर है, यदि किसी स्तंभ की पृथ्वी पर छाया की लंबाई, यानी कि ये स्तंभ है और इसकी छाया की लंबाई बराबर है, तो सूर्य के साथ उसका उन्नयन कोण कितना होगा, फोर्टी फाइव डिग्री, यानी कि पाई बाई टू, सिंपल। मैंने बताया था ना जब बेस और परपेंडिकुलर दोनों इक्वल होते हैं तो फोर्टी फाइव डिग्री बनता है। फोर्टी फाइव का मतलब कितना हो गया, pi upon one eighty, sorry pi by four होगा, यानी कि this one ninety होता है, pi by four one eighty, ठीक है। नेक्स्ट, सीमा सिक्सटी डिग्री की आनति इंक्लिनेशन पर सोलह मीटर लंबी डोर से पतंग उड़ाती है, जमीन से ऊंचाई पर पतंग उड़ रही है। अच्छा, ये सोलह मीटर लंबी डोर है और ये एंगल कितना है, सिक्सटी डिग्री इंक्लिनेशन, ठीक है। एच पूछ रहा है, साइन सिक्सटी लगा देंगे, H upon sixteen, sine sixty value root three upon two, H upon sixteen, two eight जा, तो एच की value eight root three. Next, एक व्यक्ति पाता है कि पंद्रह मीटर ऊंचाई वाले खंबे के शीर्ष का उन्नयन कोण तीस डिग्री है। पंद्रह मीटर ऊंचाई वाले खंबे का, खंबे के शीर्ष का उन्नयन कोण तीस डिग्री है। खंबे की व्यक्ति से दूरी कितनी है?
ये पूछ रहा है टेन थर्टी लगा दो, ये तो सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल। Fifteen upon x, one upon root three, fifteen upon x तो x is equal to fifteen root three B. चलिए थैंक यू सो मच. ये हमारे आई थिंक फिफ्टीन क्वेश्चंस होंगे, और अगर आपको पसंद आए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम जिससे नेक्स्ट वीडियो बनाएं, और please subscribe the channel. Thank you.